हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में 34 साइज़ का राउंड बेल्ट ब्लाउज़ का फुल ट्यूटोरियल मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, कटिंग और स्टिचिंग। इसे बनाने के लिए 80 सेंटीमीटर मैंने मेन फैब्रिक लिया है और 80 सेंटीमीटर ही आपको लेना है अस्तर का कपड़ा। मेरा अस्तर का कपड़ा थोड़ा ज़्यादा है, आप 80 सेंटीमीटर लेकर भी इसे बना सकते हैं। ये डीप नेक के अकॉर्डिंग बनेगा। तो मैं यहाँ पर चौथी साइज़ का बैक पार्ट का कटिंग कर रही हूँ। आप इसे अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेज़रमेंट लेके बना सकते हैं। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप प्रिंसेस कट जैसा मेज़रमेंट बेल्ट ब्लाउज़ का, जैसे हम प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाते हैं उसी तरीके का मेज़रमेंट लेकर इसे बना सकते हैं। बस इसका बेल्ट थोड़ा राउंड आता है, तो वो आप देखेंगे मैं कैसे कटिंग कर रही हूँ इसका। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले बैक पार्ट का कटिंग करेंगे। अस्तर के कपड़े को मैंने अपनी तरफ रखा है फोल्ड करके, नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा किया है। इसके बाद आपको टोटल लंबाई रखनी है। तो जितना भी लेंथ आप अपने ब्लाउज़ का रेडी रखना चाहते हैं उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लंबाई यहाँ पर लीजिएगा। टोटल लेंथ मैंने रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। और डीप नेक के हिसाब से शोल्डर आप यहाँ पर पाँच इंच भी ले सकते हैं। मैंने सवा पाँच इंच लिया है क्योंकि मैं इसके नेक की चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा रख रही हूँ। शोल्डर सवा पाँच इंच और आर्म होल आपको साढ़े पाँच इंच पर मार्क करना है इस तरीके से। ये देखिए, शोल्डर और आर्म होल की लाइन मैंने यहाँ पर बना ली है। अब चेस्ट का चौथा भाग लेंगे साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं। चेस्ट की लाइन ड्रॉ करने के बाद नीचे कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। यहाँ पर आपको बैक पार्ट के आर्म होल की गोलाई सवा एक इंच पर देनी है। तो सिंपल यहाँ पर मैंने बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है, देखिए इस तरीके से। अब हमने इसे कट कर लेना है। ये देखिए, अस्तर पे मैंने इसका कटिंग कर लिया है और आधा इंच आप इसे ऊपर ले लीजिए इस तरीके से, आधा से पौना एक इंच। इससे हमारे साइड ब्लाउज़ की फिटिंग अच्छी आती है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर बैक पार्ट का कटिंग कर लिया है। ये हमारा बैक पार्ट है और जो मेन पार्ट रहेगा फ्रंट का, वो मैं आपको पेपर पे कटिंग बताऊंगी इसका। बैक साइड में टक्स लगाने के लिए आप इसे फोल्ड करके इस तरीके से एक छोटा कट लगा लें और चौक से आपको चार इंच की लंबाई में यहाँ पर मार्क करना है। फोर इंच लेंथ रहेगी, दोनों तरफ से आधा आधा इंच आप एक्स्ट्रा लीजिएगा। इस तरीके से हमने बैक पार्ट की मार्किंग यहाँ पर कर ली है टक्स की। गले की चौड़ाई रख रही हूँ मैं यहाँ पर ढाई इंच की। गले की टोटल लंबाई रखी है मैंने साढ़े नौ इंच। आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा करके ले सकते हैं बैक साइड का नेक। नीचे से नेक विड्थ रखी है मैंने तीन इंच। तो इस ब्लाउज़ को आप फ्रंट ओपन पर भी बना सकते हैं और बैक ओपन भी बना सकते हैं। मैं इसे फ्रंट ओपन पर बना रही हूँ।
सिंपल राउंड शेप मैंने दे दिया है, जब गला तैयार करेंगे तभी आप इसे कट कीजिएगा। और अब मैं यहाँ पर देखिए पेपर लिया है मैंने, सिंगल पेपर ही लिया है, आप डबल करके भी ले सकते हैं। पेपर को आपको इस तरीके से रखना है और जहाँ पर हम हाई हुक की पट्टी लगाते हैं वहाँ पर आपको आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है। देखिए इस तरीके से ये लिया है मैंने हाई हुक की पट्टी के लिए। अब आपको अपना यहाँ पर बैक पार्ट रखना है और एज it is इसे मार्किंग कर लेनी है। आधा इंच हाई हुक की पट्टी का एक्स्ट्रा छोड़ देना है और इस तरीके से देखिए ऐसे आपको मार्किंग करनी है। तो अच्छे से हम यहाँ पर इसका शेप बना लेंगे। तो देखिए एज it is इसे मार्किंग करने के बाद हमें आर्म होल का शेप यहाँ पर दे देना है। तो फ्रंट का जो आर्म होल रहता है वो थोड़ा अंदर की तरफ आता है। इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से आधा इंच आपको अंदर की तरफ लेते हुए मार्क कर लेना है और अंदर वाले आर्म होल की तरफ से ही इसे आपको कटिंग करना है। अब लेना है गले का मेजरमेंट। तो जो भी मार्किंग हम करेंगे हाफ इंच छोड़ते हुए करेंगे। यहाँ पर गले की चौड़ाई रखी है ढाई इंच की। गले की टोटल लेंथ रखी है मैंने पौना सात इंच। नीचे से नेक विड्थ रखी है यहाँ पर मैंने पौना तीन इंच। स्क्वायर एक बॉक्स बना लेंगे। अगर आप गले की लंबाई कम रखना चाहें तो आप अपने अकॉर्डिंग कम करके भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए चौकोर बॉक्स बना लेने के बाद हमें इस तरीके से शेप देना है। तो आप यहाँ पर राउंड शेप भी दे सकते हैं और पान शेप भी दे सकते हैं। इस तरीके के ब्लाउज़ में ज़्यादातर पान गला अच्छा लगता है तो मैंने वही यहाँ पर बनाया है। अब आपको लेना है टक्स पॉइंट। तो अलग अलग साइज़ के अकॉर्डिंग टक्स पॉइंट होता है। थर्टी फोर साइज़ के लिए मैं यहाँ पर टक्स पॉइंट ले रही हूँ दस इंच पर। दस इंच पर हमने एक सीधी लाइन इस तरीके से देखिए बना लेनी है। लाइन को ड्रॉ कर लेने के बाद अब देखिए यहाँ पर हम मार्क करेंगे जिसे प्रिंसेस कट के लिए करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है साढ़े तीन inch, three point five inch. Three point five inch पे एक मार्किंग हमने इस तरीके से एक डॉट बना लेना है, ये देखिए। और इसके नीचे हमें दो इंच पर एक मार्किंग और करनी है। यहाँ पर हमारा बेल्ट आएगा। तो टक्स पॉइंट के नीचे ही आपको एक मार्किंग और कर लेनी है, ये देखिए इस तरीके से। यहाँ पर मार्क कर लेने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ से मेज़रमेंट थोड़ा सा बढ़ा लेना है और यहाँ से आपको पौना चार इंच ले लेना है इस तरीके से। यहाँ पर मार्क करने के बाद आपको इस लाइन को नीचे की तरफ मिलाना है और दोनों तरफ से आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर मार्किंग करनी है। डेढ़ इंच में एक पॉइंट कम, यहाँ पर भी 1.5 इंच में एक पॉइंट कम मार्क करना है और इस तरफ से भी इसी तरीके से मार्क करना है, 1.5 से एक पॉइंट कम।
तो ये हमारा डॉट आएगा, बेल्ट के ऊपर जो बनता है पैटर्न उसका डॉट यहाँ पर बनेगा। इस तरीके से देखिए हमें दोनों तरफ शेप दे देना है अच्छे से। तो ये मार्किंग कर लेने के बाद ये देखिए इस तरीके से, तो ये जो डॉट बनेगा इसकी लेंथ रहेगी पौना तीन इंच। इस तरीके से पौना तीन इंच हमें मार्क करना है। और इस पैटर्न को देखिए आपको नीचे की तरफ भी मिलाना है इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए जो डॉट है हमारा उसकी आपको विड्थ नाप लेनी है और उसी के हिसाब से आपको इसे नीचे मिलाना है। तो जितना भी इसका विड्थ आ रहा है उस हिसाब से आप यहाँ पर मार्क कर लें। ये देखिए बिल्कुल सीधा मिला देना है। तो जो पहले मैंने मार्किंग की थी उसे हटा दिया है और इस डॉट को बिल्कुल सीधा इस तरीके से नीचे की तरफ मिला दिया है। ये देखिए पौना तीन इंच आ रही है इसकी विड्थ टक्स की। ये देखिए यहाँ पर मैंने मार्किंग कर ली है और ऊपर से जो टक्स की विड्थ है पौना तीन इंच, इसे आपको गोलाई में इस तरीके से मिला देना है। यहीं से हमारे बेल्ट का शेप बनेगा। ये देखिए इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से गोलाई दे दीजिएगा। तो ये शेप देने के बाद आपको इसे मिलाना है। तो जो ऊपर टक्स पॉइंट वाली लाइन थी यहाँ पर आपको इसे इस तरीके से स्केल से मिलाना है पहले, फिर हाथों से आपको गोलाई देनी है। आर्म होल्स तरफ से देखिए किस तरीके से मिलाएंगे। यहाँ पर आपको ढाई से तीन इंच पे शेप देना है। तो यहाँ से आप जितना ब्रॉड रखना चाहते हैं इसे उस हिसाब से आप यहाँ पर इसकी मार्किंग कर सकते हैं। मैंने ढाई ऊपर से ढाई इंच पे मार्क किया है आर्म होल के नीचे से, और हल्के हाथों से देखिए इसे गोल शेप आपको देना है, तभी बेल्ट का जो शेप है वो अच्छा आएगा। तो पहले आप इसे स्केल से मिला लें, उसके बाद हल्के हाथों से गोलाई यहाँ पर देना है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर मैंने शेप अच्छे से बना लिया है। तो ये गोलाई देने के बाद हमारा ये जो पैटर्न है ये पूरा हो गया है और अब आपको इसे कट करना है। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसका कटिंग कर लिया है। यहाँ से भी बराबर से इसे कट कर दिया है। बेल्ट वाली साइड से भी इसे कट कर लेंगे हम इस तरीके से।
ये देखिए बेल्ट वाली साइड से भी मैंने इसे कट कर दिया है और इसके बाद हमें जो नीचे का टक्स वाली लाइन है इसे कट करके इस तरीके से सिल लेना है। तो ये पैटर्न हमें इतना कम करना होता है बीच में से, क्योंकि बीच में हमने टक्स के लिए मार्किंग किया था। ये देखिए इस पैटर्न को हम साइड से बढ़ा लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर छोटे कट लगा देने हैं ताकि हमें कपड़े पर टक्स लेने में आसानी रहेगी। तो तीनों तरफ आप छोटे कट लगा लें और जो टक्स का पॉइंट है यहाँ पर भी आपको एक छोटा कट लगा देना है ताकि कपड़े पे टक्स लेने में आसानी रहेगी। तो इतना पैटर्न देखिए मेरा कटिंग हो गया है। अब हम इसे फैब्रिक पर रखकर कट करेंगे। तो देखिए फैब्रिक पर आपको कैसे कट करना है। कपड़े को आपको इस तरीके से फोल्ड करना है और इसे आपको क्रॉस में रख रख कर कटिंग करना है। तो ये ऊपर का जो पैटर्न रहेगा इसे अगर आप क्रॉस में रख कर कटिंग करेंगे तो इसका फिटिंग बहुत ही अच्छा आता है। बेल्ट को आपको सीधे कपड़े में कट करना है और ये वाला जो पैटर्न है इसे आपको कटिंग करना है क्रॉस में। क्रॉस मतलब उरेब कपड़े में कटिंग करना है। अब देखिए मैं यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ स्केच पेन से ताकि मार्किंग आपको अच्छे से दिखे, पर आपको चौक से ही करना है। ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको हाई हुक की पट्टी की तरफ से एज it is गले के यहाँ से मार्क करना है। आर्म होल्स तरफ से मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा लिया है और नीचे की तरफ से भी मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने पेपर पे कुछ भी एक्स्ट्रा पार्ट नहीं बढ़ाया था, मैंने फैब्रिक पर ही बढ़ाया है इसे। तो देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। अब हमने इसे कट करना है। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे कट कर लिया है और नीचे जो टक्स वाली लाइन है वहाँ पर हमने इसकी मार्किंग कर लेनी है। तो पहले देखिए आपको इस तरीके से इसे मिला देना है। यही मार्किंग मैंने दूसरी तरफ भी ले ली है टक्स के लिए। इसके बाद देखिए हमें यहाँ पर इस पैटर्न को रखना है बेल्ट वाले, और जैसे कि मैंने बेल्ट को कम करके सिलाई लगाई थी, अब हमें बेल्ट को इस तरीके से यहाँ पर रख लेना है, अच्छे से इसे सेट कर लेना है और इसकी एज it is marking करनी है। ऊपर तरफ से सिलाई मार्जिन के लिए आपको हाफ इंच इसमें एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पर देखिए बेल्ट को मैंने साइड से दो इंच एक्स्ट्रा ले लिया है और ऊपर की तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। साइड से हमें बेल्ट को दो इंच एक्स्ट्रा ले लेना है और ऊपर तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसे नीचे की तरफ मिला देंगे इस तरीके से। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे मिला दिया है और अब हमने बेल्ट को भी कट कर लेना है।
बेल्ट की मार्किंग करने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। अब इन सभी पार्ट्स को हमने मेन फैब्रिक पर रखकर कट करना है। ये देखिए, अच्छे से मैंने बेल्ट को यहाँ पर कटिंग कर लिया है। मेन फैब्रिक पर भी ऊपर वाले पार्ट को आपको क्रॉस में ही कटिंग कर लेना है। बेल्ट को आप सीधे कपड़े में कट कर सकते हैं। बराबर से रखेंगे और इस पैटर्न को भी कट करके निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पर आपको फ्रंट की स्टिचिंग बता रही हूँ। बाकी पार्ट जैसे हम रेडी करते हैं नॉर्मल ब्लाउज़ का, वैसे ही आपको करना है। तो देखिए, गले पर मैं सिलाई लगाकर इसे पलट रही हूँ। गला आप क्रॉस पट्टी के साथ भी बना सकते हैं और पाइपिंग लगाकर भी बना सकते हैं। मैंने इसे सिलाई लगाकर पलट लिया है। तो एक कॉर्नर की सिलाई हम इस तरीके से यहाँ पर लगा लेंगे और दूसरा वाला गला भी इसी तरीके से तैयार करेंगे। तो पहले मैंने इसे सिलाई लगाकर पलट लिया है और फिर मैं इस पर प्रेस करूँगी, उसके बाद ऊपर टॉप की स्टिचिंग लगाऊँगी। तो यहाँ पर भी मैंने एज it is गले को बना लिया है। छोटे कट लगा देंगे इस तरीके से और इसे पलट के सीधा कर लेंगे और इस तरह अस्तर वाली तरफ एक कॉर्नर की सिलाई हमने लगा लेनी है। इसके बाद देखिए जो बेल्ट है इसे भी मैं सिलाई लगाकर पलट रही हूँ नीचे की तरफ से। तो यहाँ पर हमें दोनों पार्ट को सीधा करके रखना है और बेल्ट को आमने सामने की तरफ करके रखेंगे। यहाँ पर भी नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमें इसे सिलाई लगाकर पलट लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर बेल्ट को भी पलट लिया है और इस पर भी हमने फिनिशिंग कर लेनी है अच्छे से। तो सभी पार्ट पे मैं यहाँ पर प्रेस लगा रही हूँ जिससे कि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आएगी और ये सही से बैठ जाएगा। चारों तरफ से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो सभी पैटर्न पर इसी तरीके से आपको ऊपर से सिलाई लगा देनी है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है। गले वाले पार्ट पर भी आपको ऊपर की तरफ सिलाई लगा देनी है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। साइड में जितना भी कपड़ा है इसे हम कट करके निकाल देंगे। अब देखिए हमें जो यहाँ पर हमने टक्स के लिए मार्किंग किया था वहाँ पर प्लेट्स बनानी है। तो प्लेट्स हम इस तरीके से यहाँ पर फोल्ड करेंगे। जो मार्किंग किया हुआ है मार्किंग के ऊपर सिलाई चला लेंगे। डबल सिलाई लगाकर इसे बीच में से कट कर देंगे तो बहुत ही अच्छा उठाव इसमें आ जाएगा। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ वाला जो पार्ट है इस पर भी टक्स लगा लेने हैं।
ये देखिए, यहाँ पर मैंने दोनों ही पार्ट पे टक्स लगा लिए हैं अच्छे से। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा इसे आप सिलाई लगाकर कट कर सकते हैं। और दोनों पार्ट रेडी करने के बाद अब मैं इसमें बेल्ट अटैच करूँगी। तो बेल्ट हम जैसे नॉर्मल ब्लाउज़ का करते हैं उसी तरीके से आपको अटैच करना है। बस ये थोड़ा राउंड में है तो अटैच करने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी, पर कोई भी पार्ट को आपको खींचना नहीं है। बराबर से रखते हुए आधा इंच का मार्जिन लेते हुए ही आपको इसे अटैच करना है। बेल्ट पे आप डबल सिलाई लगा लें। ये देखिए, एक तरफ का बेल्ट मैंने यहाँ पर अटैच कर दिया है और दूसरी तरफ का भी मैं आपको अटैच करके दिखाती हूँ। जब आप इस पर प्रेस कर लेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से फिनिशिंग के साथ बैठ जाएगा। और ये वाला बेल्ट भी हमें आगे की तरफ से ही अटैच करना है। आधा इंच का मार्जिन लेते हुए बेल्ट को अटैच करेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर बेल्ट को अटैच कर दिया है। यहाँ पर देखिए आप छोटे कट लगा सकते हैं और प्रेस करने पे ये अच्छे से बैठ जाएगा। तो मैं इसे आपको प्रेस करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने यहाँ पर प्रेस कर ली है और आपको इसे बराबर से रखकर चेक कर लेना है कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। और अब हम लगाएंगे इस पर हाई और हुक की पट्टी, तो वो आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ लगा सकते हैं। गले पर और कमर पे, बेल्ट पे अगर आपको इस तरीके का लेस का यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं। मैंने इसे सिंपल ही रखा है। लेस लगाने से इसका जो लुक है वो और भी अच्छा दिखेगा। लेस की जगह आप पाइपिंग का यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हाई हुक की पट्टी मैं लगा रही हूँ। चारों तरफ से अस्तर के साथ हमने इसे अटैच कर देना है इस तरीके से और इसे नीचे की तरफ रखकर ऊपर की तरफ पलट लेंगे। तो यहाँ पर भी आधा इंच का मार्जिन दबाते हुए हमने सिलाई लगानी है। ये देखिए, इस तरीके से कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और फिनिशिंग के साथ पट्टी को अंदर की तरफ कर लेंगे। हाई और हुक की पट्टी हम थोड़ी बड़ा कर लेंगे क्योंकि ऊपर और नीचे का पार्ट फिनिशिंग हो चुका है। कमर में भी अगर आप इसे सिलाई लगाकर पलटना ना चाहें तो आप इसमें अलग से कमर पट्टी अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने हाई की पट्टी अटैच कर ली है। यहाँ पर कॉर्नर पे भी सिलाई लगा देंगे जिससे कि पट्टी अच्छे से बैठ जाएगी। अब दूसरी तरफ लगाना है हमें हुक की पट्टी। तो यहाँ पर देखिए पट्टी लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर अटैच कर देंगे। अब देखिए एक सिलाई हमें पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा देनी है और हुक की पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है अच्छे से।
दोनों पार्ट रेडी करने के बाद आप एक दूसरे के ऊपर रखकर यहाँ पर इसे चेक कर लें बराबर से। तो इसी के साथ मेरा ये पार्ट बन करके रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।